सालright के नमस्कार दोस्तों मैं सिये दिवाक्र जग्गा तो दोस्तों आज हम बात करेंगे पेबोल टी हानी की पेडोकन के बारे में तो दोस्तों यह बाइन आंस स्मार्ट चेन इठ्रम ब्लोक्चेन और ब्लोक्चेरिन और पर बना इसके 7500 holder है और अगर exchanges के भी holder एक guest के साथ add कर लिए जाएं दोस्तों तो वो total जो holder count बैठता है वो है 15,000 तो दोस्तों अगर हम इसके usage की बात करते हैं तो ये एक payment solution है जो cross chain यानि की exchanges sorry blockchain पे ये interoperable payment solution है तो दोस्तों एक अच्छा खासा usage इसका बैठता है और आने वाले जो time में payment solution का भी एक अच्छा खासा time आने वाला है आगे ये चीज़ें भी बहुत तरक्की करेंगी इसका जो usage है वो मैं ठीक ठाक देख पा रहा हूं लेकिन relatively नया token है दोस्तों तो रिस्क जो portion है वो हमेशा इसमें रहता है नए token में लेकिन अभी जो इसका जो price चल रहा है दोस्तों वो पॉइंट डबल जीरो फोर थ्री यूसडी के आसपास चल रहा है अगर मैं बात करूं तो तीस पैसे के आसपास ये एक token बैठता है तो आने वाले टाइम में ये बड़े अराम से सो से 200-300 पर सेंट तक का जो है गेम ये कर सकता है क्योंकि उसका एक कारण ये है कि एक payment solution जो है ये बना रहे हैं और ये mobile के थुरू आप crypto की payment कर पाएंगे यानि कि अगर आप किसी store में जाते हैं वहां कुछ buy करते हैं तो आप mobile के थुरू उस crypto से थुरू आप payment कर पाएंगे यानि कि crypto payment को ये एक आसान system पे ले आएगा जिस तरह आज आप wallet के थुरू या आपका credit card के थुरू payment करते है ये जो crypto की payment है उसको उस तरह usable तरीके से असान तरीके से easy to use तरीके से ये जो है उसको system पे ले आएगा तो अगर दोस्तों आप जैसे नए token थोड़े risky होते हैं मैंने अब ले भी आपको बताया है तो अपना जो है सोच समझ कर इसमें थोड़ा risk कम लें लेकिन इसका future मेरे को ठीक ठाक दिखाई देता है तो दोस्तों अगर आप चाहें तो इसमें invest कर सकते हैं लेकिन साथ के साथ आपको जो है अपना research जरूर करना है दोस्तों क्योंकि जो भी profit loss होना है वो आपको होना है तो दोस्तों जुड़े रहें crypto की authentic जानकारी के लिए धन्यावाद